आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और मनोज गुपता चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाएए जिससे की मेरी लेटेश्ट टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाए अगर आप भी रियल्मिक डिवाइस यूज करते यूज करके अपने फोन को पहले एक कंपेर इजन में यहाँ पर जो इसकी हैंगिंग प्रॉब्लम में उसको कम कर सकते हैं तो वीडियो का आप कंप्लीट रिखीगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलिग्राम चैनल का लिंक है तो टेलिग्राम को भी आप जोइन कर लिज करता है या फिर RAM कम है तब तो हैंक करना जाहीं सिनल अप्लीकेशन जोले हमारी 2500 में जाकर यहाँ पे उसके प्रोग्राम चालते हैं यहाँ भी हूर pays है है तो मैं आपको बता दूँ कि यहां पर जैसे ही आप इंटर्ण स्टोरेज पी जो लोड डालते हैं मलब कि 64GB है और यहां पर आपने आपने पर जो हुआ है इस कारण आपने की से श्टोरेज को अपके फोन में पर लॉट कर Ta तो आपके फोन पर यहां पर दॉकंटमेंट करते हैं उनको को को सिस्क्रें कि यहां पर 30Gb के नीचे नीचे रखें आपने ही जो capacity है और सास्थ में मैं आपको एक और बता दूं कि यहाँ पे जितने भी आपको चीज यूज करते हैं जितने भी application करते हैं तो आपको multiple application यहाँ पर दो से चार्ट से ज्यादा यूज नहीं करने क्योंकि आपको पता जैसे हमने 5 जैसे यहां से आन कर दिये और 5 प्रोग्राम यहां पे application अने के बाद होने के बाद हो जब हम उसको minimize करते तो, जब RAM मेनेजमेंट में जाता है तो आप समझ सकते हैं कि हमारे अप्लिकेशन ऐसे रेम मेनेजमेंट में चला गया और हम Indies ज्याता आगर वहां पर लोड परता है तो आपका जो है डिवाइस रॉय में जो है लोड पैर जिसके कारण आपके रिवाइस हैंग करता है और आहाँ पर settings मैं बता जीत कि दुवäg आप इसको ड्रू चो जो कंडूल कर सकते हैं जैसिकि आपको setting में चल जा रहा है अपने जो भी बैक्राउंड में अप्लिकेशन रन कर रहा है उसको आपको कंट्रोल करना पड़ेगा ठीके तो सबसे पहला आपको यहां पर बैक्राउंड प्रोसेस लिमिट को करना है और यहां से जोई इसको आपको लिम्टेट कर ददना है मतलब जितना कि आपको चाहिए अप्लिकेशन और सेकेंड चीज़ आपको नीचे चले आना है और यहां पर जैसे आएंगा तो यहां पर आपको एक सेटिंग मिल जाती है विंडो अनिमेशन जूम का इससे आपके डिवाइस से थोड़ा फाइस्ट और इंप्रूब करने में जो एक काम लाता है और साथ में आप अगर अपने डिवाइस यूज करते हैं और आपने यहां पे हाई एमाउंट के साथ अगर फाइल से यहां पर रखी हुई है और आप यूज करते हैं सभी चीह और एक सा ऐसे देने अपने फोन को जैसे की मांक चलिए अगर आप यहां पे एक महिना दो महिन यूज कर लेतें तो आप अपने फोन का जो बैककाप है किसी एकषा इंगा सेपकरेटली रख सकते हैं जैसे अपने फोन का बैकप एक जगा 돼टली रख लेंगे तो तो आपको next month या कभी भी आपने phone के एक बार wipe data कर लेना है switch off करके इसके लिए बीडियो बनाएंगे यह प्राइवाल बटन में मैं प्रोबाइड करवा दूंगो कैसे wipe data किया जाता है उसके लिए भी आप देख लीजिएगा और आपको wipe data करने के बाद जो आपको जो भी और साथ में जब भी आप phone यूज करते हैं और phone यूज करने के बाद आपने मानके चलिए एक साथ आपने पांच शे अप्लिकेशन खोल दिये और उसके बाद आपने समने मिनिमाइज करके और लॉक करके आपने रग दिया अपने काम करने चलेगे तो उस condition हो कि होता है कि आ आपको यहाँ ने कुछ प्रब्लम यहाँ आप समझ सकते हैं कि जब भी आप data यहां के रहां करते हूं जैसे मैं है अभी data क्लियर करा कभ देख सकते हैं यूऔर phone status is optimal मतलग कि अप समझ सकते हैं को यहाँ हम इसको okay करता हैं यहां से अब यह हमारा जो अभी मैंने थोड़ी देपले जो अप्लिकेशन और करी थी वह हमारी रैम मेनेजमेंट में जो चली गई हूँ प्रोग्राम हमारी रैम मेनेजमेंट में जो वर कर रहे अब आप इसको टिक करिए यहां पर आप जैसी इसको करेंगे तो देख सेखते हमारा जाए एक अप्लिकेशन program हो गया इसे तरी के मैं दोतिने केशन यहां से ओपन कर लेता हूँ, जैसे यहां से सैटिंग ओन हो गई, ठिक है हम थे और यहां से हम किसीर और भी और वी प्लेश्टोर ओपन कर लेते हैं और यहां से हम जोए और वाना प्लेश्रो ओन हो गया तो उसके बाद क्या हो करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं चाववानम्बी रिलीस कर दिया मतलब कि चाववानम्बी का जो हमारा पावर थो चुछ रहा था यहां पर जितनी भी अप्लीकेशन चल रही थी आप समझ के लिए कर आप इसको लॉक करके रखते तो चाववानम् सारे फंक्शन यूज करते हैं तो उससमें आपका फोन बहुत स्लो काम करेगा तो आप समझ सकते हैं कि यह हैंगिंग की मौश्ट आप प्राब्लम हो सकते हैं आपके डिवाइस के लिए तो यहां पर फ्रेंट से उमीद करता हूँ आपको इस वीडियो के थूरू इन्फोर किजिएगा और इस चैनल पर नए आते हैं सब्सक्राब करके बैल आइकन को प्लेस किजिएगा फ्रेंट मिलते हैं नेक्ट वीडियो में और नए टोपिक के साथ तो फ्रेंट थैंक यू सो मुझ